हेलो दोस्तो नमस्कार जैहीन, वंदे मात्रम और आप सभी का स्वागत है हमारे कौर नए वीडियो में आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि गवर्मेंट दोर एक नए काड को लॉंच कर दिया गया है जो कि बिल्कुल आधार कार्ड के जैसा ही कार्ड है, अगर आप इस कार्ड को बना लेते हैं तो आपको गवर्मेंट दोरा बहुत सारे बेनिफिट दिया जाएगा तो कौन सा ये कार्ड है, कैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, क्या इसका प्रोसेस है, कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, कौन लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं, जो लोग अप्लाई कर सकते हैं, उनके कौन-कौन से डॉकुमेंट लगने वाले हैं आज इस वीडियो आपको complete process step by step बताने वाले हैं तो अकर आप भी इस card को बनाना चाहते हैं गवर्मेंट से लाव लेना चाहते हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही important होने वाली है इसलिए वीडियो को पुरत complete देखना होगा और वीडियो पसंद आजाए वीडियो को like कर दीजेगा मेरे चैनल पर नए है चैनल को subscribe कर लिजेगा बेल नाट भी पिसन को भी on कर लिजेगा ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुचे तो चलिए वीडियो को इस टार्ट करते हैं सबसे बड़ी अच्छी बात यह है कि आपको इस कार्ड को बनाने के लिए कहीं भी जाने की जरूत नहीं है आपने घर बैटे अपने मोबाइल लेप्टोप के माध्यन से ही बना सकते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा आपको अबैको ब्राउजर और यहां प टाइप करना यो डी मिलता है इसलिक पर क्लिक करते हैं और यहां को बहुत सारा आपस्टन भी देखने को मिल जाता है ठीक है अब यहांको देखनिक मुलता है इस तरीक का ऑफ्शन करता है सबसे पहले को पर देखने को अएक कैसे कैसा रइचाटिक कर द каких करिए कहां मिलेगाLS यहाँ को इस ठीक मिलेगा यहां परसडनल म्रेंक है ठीक है सबसे पहले नेपर आपको लैंगוज प्लीफ यहां को पढ़ने करना है आपको फूल निम को टाइप करना है उपर देख सकते हैं नाम दिया जो ही नाव को हिंदी में आपको टाइप कर लेकिन आपको देखने हैं तो आपको अपने जैसे कि जैन्टर को सेलेट करें जैसे जैसे की जेंटर का लेता है दिया हुआ तो यहां पर जो भी है जैसे कि जनरल OVC SC HD अधर जो भी है उसका आपको select करना है select करने बाद आपको ब्लट गुरूप है ब्लट गुरूप आपको select करना है तो आपको देखने लिएस रिलेस रिलेसन विद पर्सनल ठीक है आपके ब्रदर है जो भी है आपको आपको उनसे रिलेसन को select करिएगा वही नापको आपको आपको टाइप कर देना है यहां पर टाइप करना है इसका प्लोट कर देना है उसके बाद यहां आपको देखने मुलता आपको कर लिए जाखिंब कर सकते हैं इसको छोड़ दीजेगा या फ़िल करणा हो तो फिल कर सकते हैं यहां परसनल इंक कितना है है और यहां को डिनको आपको क्वालिफीकेशन क्या है आपको इंप्लॉइड है या अदिक सकते हैं यह फिर को छूड़ सकते हैं प्रूफ-अ-प काड आपको इस पर क्लिक करना है क्लिक करने वाद देख से आप अधार काड भी दिया हुआ है तो अधार काड को सेलेट करने बाद यहाँ अपने अधार काड को अपलोड कर देख सेलेट करने बाद यहाँ अपने अधार काड को अपलोड कर देख सेलेट करने बाद यहाँ अ आधार काउट को यहाँ अप्लोड कर देना है यहाँ अपने एड्रेस को यहाँ पर टाइप करना है अपने इस्टेट को सेलेट करना है यहाँ अपने इस्टेट को सेलेट करना है अपने दिश्टी को सेलेट करना है अपने तैसिल को सेलेट करना है जो भी आपका तैसिल है त जिनके अंदर कुछ प्रॉब्लम है तो आपको यहां पर प्रोप्ष आपको यहां पर देखने पर दिसेबिल्टी डियू डू ढहिए यहां से डेख सकते हैं यहां है कि में मेडिसीन इंफेक्शन आपके आपके आपको कैसी प्रॉब्लम हुआ है हाँ आपको हाँ पर सिल्ट कर जेना 활 यहां पर करने चहिए बाद है आप पास तो यूए करिया और आपको सेटिफिकट को भी अपड़ेगा नहीं है तापको कर देना है यहां पर देखने मिलता है ऑस्पीटल पूर इसी ओफ दी काड़ ठीक है अब आपको क्या करना है इजी क्यों करना है चेकवा को कली करना और सब्मीत राफसर अपकर कर दो अब जैसे सब्सक्राइब करेगा यह जो काल आपका अन्लिलाई हो जाएगा और आपको एक लिवस्त नमपर मिल जाएगा अब आपको सिंव चिक करना है कैसे आपड़ करेंगे तो प्र पर यहां पर देखने को इसी पेज़ पे आने यहां पर कुर्ण पर डी नमबर मिला सकते हैं लेकिन अगर आपको क्लिक करना है यहां को बहुत सारा आप्ट देखने को मिल जाएंगा ठीक हो मौला आपको धोड़ा साथ नीचे आना है नीचे आपको डेखने मिलता है अपना काड्ट हो गया है तो भी आप यहां apply कर सकते हैं लेकिन आपको अप्लाइग करने के बाद track your application status, आपको क्या करना लगा इसी वार option पर click करना है, click करने बाद आपको यहां पर track application status का option दिया हुए, तो आपको track application status वार आपको click करना है, click करने बाद यहां सब पने status को check कर सकते हैं, जैसे कि आप track application enrollment UDID, request number, mobile number, आधार number या फिर रदर state value जो भी आपको यहां पर है आपको अवेलबल है, उसका आपको type करना है, Google option पर click करना है, इस तरह के आपको अपने status को check कर सकते हैं, आप बात कर लेते हैं कि आपको यहां पर benefit क्या क्या मिलने वाला है, तो उसके लिए आपको यहां पर देखने मुलता 3 line, आपको 3 line पर click करना है, 3 line पर click करने बाद यह पर click करना है, जैसे card benefit option पर click करना है, आपको उपर देखने मुलता 3 line आपको 3 line पर click करना है, यहां पर translate option पर click करना है, जैसे translate option पर click करना है, आपके सामने कुछ इस तरीका interface देखने को मिलेगा, यहां आपको बताया गया है कि UDID card विकलांग व्यक्तियों के लिए नीचे द आने का वसकता नहीं होगी, क्योंकि card में सभी आवस्या के विवरण सामिलोंगे, तो मतलब यह है कि अगर आप इस card को बना लता है, आपको कोई भी certificate कहीं भी ले के जाने के जरूत नहीं, अगर आपके यह card बना हुआ है, तो आपको सब कुछ यहां पर, जो भी योजना च क्लिक करना है, अपको नीची आना है, इसे एगर आपको बैनिफिट लेना है, आपको कौन को सब बैनिफिट लेना चाहते है, तो यहां आपको देखने मिल जाखारिज़ नहीं, कोई भी विखलाइंग वेक्थटी है, और आपको इसका ये card बनाना चाहते है, नहीं बना प क्लिक कर लेंगे तो इस तरीके से यहाँप को UDID card को ChiqCh conceive और कार्ड को यहीं से download कर लेका है तो आज की और वरती से इतना ही मिलते Não एगर वीडियो पसंद आए वीडियो को को लाइक कर दीजिए का मेरी चैनल पर नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा वे लाट में को भी आन कर लिजेगा ताकि मेरी वीडियो सब्सक्राइब आप तक पहुंचे